अबर नेक्स्ट टॉपिक इस रूल्स फॉर ट्रैसिंग इमेज फॉर्म्ड वाई कॉनके मिरर के लिए कुछ रूल्स है जो ट्रैसिंग इमेज जिससे फॉर्म्ड होती है उनके अबाउत में हम कुछ पॉइंट्स की स्टड़ी करेंगे रूल लंबर फरस्ट और व्लैट्स वालिंग ओनी कॉनके मिरर सब्से पहले हम डाइगराम को ड्रो करते हैं यह क्या है मारे पास कॉनके मिरर कॉनसा मिरार रहीं विटा कॉनके मिरर यह हम सब यांन बिले लेते हवा एक प्रिंसिपल चकस ये principal axis है तो ये principal axis है तो ये point हमारे पास हो जाएगा pole ठीक है और ये incident ray है कौन सी ray है incident ray इंसीडेंट ray ठीक है along the principal axis ये क्या है हमारे पास principal axis ठीक है अब ray incident होती है इस कौन के mirror पर ठीक है और reflected हो जाती है ये ठीक है इस direction तो जहां ये reflected होती है ये reflected ray है कौन सी ray है reflected ray reflected ray है reflected ray जिस point पर meet होती वो point होता है focus क्या होगा focus और इसके बीच यह हम ले ले लेते हैं center of curvature यहां सपोज करो एक normal डाल दें यहां ठीक है तो ये angle of क्या होगा incidence और ये angle of क्या हो जाएगा reflection ठीक है एम और एम डैस क्या है हमारे पास एक कौन की mirror ठीक है तो first rule कहता क्या है the first rule कहता है हमारा array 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 of light array of light to array of light falling on falling on a concave mirror along the parallel of yeah along the principle axis principle axis of the mirror पाशिश एक्चुली थ्रो दा प्रिंसिपल फोकस थ्रो दा प्रिंसिपल फोकस एफ of the mirror तो वेटा ये rule हमारा क्या है first है rule first क्या कहता है जब कोई incident ray falling on the concave mirror parallel to the principle axis या along अप्रिंसिपल आक्सेस अलाउंग दा पैरल्ल तू दा प्रिंसिपल आक्सेस आप्डे मिरर पासिस एक्चुली थ्रो दा प्रिंसिपल फोकस आप दे मिरर ठीक है तो ये rule लंबर फास्ट है यह नहीं और ये reflected ray क्या होगी converge होगी at the point f यह हमारा प्रिंसिपल फोकस है ठीक है नेक्स्ट रूल है हमारा इफ ए रे ओफ लाइट इंसिदेंट passing through the concave mirror या passing through the center of curvature ये incident ray passing through the center of curvature of the mirror is reflected back along the same path such a ray retraces its path in opposite direction ठीक है यह यह रे इंसिदेंट होती है और पढ़ने के बाद ये concave mirror पर पढ़ती है और same path पर reflect हो जाती है ठीक है नेक्स्ट रूल रूल नंबर थर्ड है इफ ए रे ओफ लाइट या incident ray of light on a concave mirror passing through the focus if a incident ray passing through the focus f and fall on the mirror then after reflection it becomes parallel to the principal axis तो यहां जो incident ray है pass होती है किस से focus से और इस कौन के mirror पर पढ़ती है तो after the reflection ये कैसी हो जाएगी पैरलल हो जाएगी किस के principle focus के आफ्टर दर रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन के बाद next और last point है rule number four rule number four है if array of incident light या array of light incident towards the pole p of a concave mirror तो इस रिफ्लेक्टेट एस पर दर लॉफ रिफ्लेक्शन सेकंड लॉफ रिफ्लेक्शन के according ही ये रिफ्लेक्टेड होती है सेकंड लॉफ क्या था हमारे पास angle of incident is equal to angle of reflection तो दिस इस दो फोर वेसिक लॉफ और रूल्स for tracing image formed by concave mirror okay